नमस्कार, मैं हूं यश शर्मा, कोठारी स्टडी नेटवर्क में आपका स्वागत है। हम शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर नेशनल खबरों से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और एनएचआरसी अध्यक्ष की उपस्थिति में 12 अक्टूबर 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 28वें एनएचआरसी स्थापना दिवस कार्यक्रम को संबोधित किया है। भारत का राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग एनएचआरसी एक वैधानिक सार्वजनिक निकाय है, जिसका गठन मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत मानव अधिकारों के संरक्षण और हाशिए के लोगों की गरिमा के संरक्षण के लिए 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने भारत को अपना पूर्णकालिक सदस्य बनाने के लिए आमंत्रित किया है। यह सदस्यता आमंत्रण इस आलोक में दिया गया था कि भारत विश्व का तीसरा सबसे बड़ा ऊर्जा उपभोक्ता है। यदि यह प्रस्ताव स्वीकार कर लिया जाता है तो इसके लिए भारत को अपने आरक्षित तेल को 90 दिनों की आवश्यकता तक बढ़ाने की आवश्यकता होगी। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने अपने निवास में प्रख्यात पाल्मोनोलॉजिस्ट और अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स के निदेशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया को उत्कृष्टता के लिए 22वां लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया। भारत ने किर्गिस्तान के लिए 200 मिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट की घोषणा की है और मध्य एशियाई राज्य में सामुदायिक विकास के लिए छोटी लेकिन उच्च प्रभावशाली परियोजनाओं को पूरा करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। पूर्व नौकरशाह अमित खरे, जो पिछले महीने उच्च शिक्षा सचिव के रूप में सेवानिवृत्त हुए थे, को अनुबंध के आधार पर दो साल के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। श्री खरे झारखंड कैडर से उन्नीस सौ पिचासी बैच के सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी हैं। Consultancy firm Ernst and Young EY द्वारा जारी अट्ठावनवें renewable energy country attractiveness index में भारत ने तीसरा स्थान बरकरार रखा है। रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका मुख्य भूमि चीन और भारत शीर्ष तीन रैंकिंग बरकरार रखे हुए हैं और इंडोनेशिया आरईसीएआई के लिए एक नया सदस्य है। अब हम देखते हैं इंटरनेशनल खबरें। German rail operator Deutsche Bahn और औद्योगिक समूह साइमन ने दुनिया की पहली स्वचालित और चालक रहित ट्रेन शुरू की है। सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन को हैमबर्ग शहर में लॉन्च किया गया था। इस परियोजना को साइमन एंड डच बहन द्वारा विकसित किया गया है। विश्व मानक दिवस या अंतर्राष्ट्रीय मानक दिवस हर साल 14 अक्टूबर को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। इस दिन का उद्देश्य उपभोक्ताओं, नियामकों और उद्योगों के बीच में वैश्विक अर्थव्यवस्था में मानकीकरण के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। विश्व मानक दिवस 2021 की थीम Standard for sustainable development goal है। अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस 2018 से हर साल 14 अक्टूबर को मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य दुनिया भर में ई कचरे से सही से निपटने को बढ़ावा देना है, जिसका उद्देश्य पुनः उपयोग, वसूली, रिसाइकलिंग दरों में वृद्धि करना है। 2021 अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस का चौथा संस्करण है।
नमस्कार, मैं दिव्या शाह। अब हम देखते हैं इकोनॉमी से जुड़ी कुछ खबरें। जारी सरकारी आंकड़ों के अनुसार मुख्य रूप से खाद्य कीमतों में कमी के कारण खुदरा मुद्रास्फीति सितंबर में घटकर चार दशमलव पैंतीस प्रतिशत रह गई है। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक आधारित मुद्रास्फीति अगस्त में पाँच दशमलव तीस प्रतिशत और सितंबर में 2020 में सात दशमलव सत्ताईस प्रतिशत थी। भारतीय रिजर्व बैंक ने Unity Small Finance Bank Limited USFBL को एक बैंकिंग लाइसेंस प्रदान किया है, जिसे सेंट्रम फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड और Resilient Innovation Private Limited Bharat Pay द्वारा संयुक्त रूप से भारत में एसएफबी व्यवसाय करने के लिए स्थापित किया गया है। खेल से जुड़ी कुछ खबरें। आईपीएल 2021 कोलकाता नाइट राइडर्स ने दिल्ली कैपिटल्स को हराकर चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ फाइनल में जगह बनाई है। एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी। एशियाई विकास बैंक एडीबी ने विकासशील सदस्य देशों के लिए अपने जलवायु वित्त पोषण लक्ष्यों को 2019 से 2030 में 20 अरब डॉलर से बढ़ाकर 100 अरब डॉलर करने की घोषणा की है। इससे पहले 2018 में एडीबी ने 2019 से 2030 के दौरान एशिया में विकासशील देशों के लिए जलवायु वित्त पोषण के लिए 80 बिलियन डॉलर का लक्ष्य घोषणा की है। मध्य प्रदेश से खबरें। गोटमार मेला मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में आयोजित किया गया था। एमपी बॉक्सिंग एकेडमी के खिल-, खिलाड़ी अमन बिष्ट ने दुबई में आयोजित एशियाई युवा चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता है। एमपी बिजली क्षेत्र में साइबर संगठन प्रबंध योजना लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है। Obaidullah gold cup hockey tournament का आयोजन भोपाल में किया गया है। रातापानी वन्य जीव अभयारण्य रायसेन मध्य प्रदेश अपना लोगो बनाने वाला देश का पहला वन्य जीव अभयारण्य बन गया है।